सो हेलो एवरीवन तो ये वीडियो उन लोगों पर बेस्ड है जिन लोगों का AIRFORCE में सिलेक्शन हुआ है और उनको लगता है कि मेरे उस जर्नी में जो उनका सिलेक्शन का जर्नी रहा है फ़ेज़ वन का, उसमें मेरा भी कुछ योगदान रहा है। और क्योंकि अभी मैंने अपने पिछले वीडियो में ये इसके बारे में बोला था कि जिन लोगों को भी ऐसा लगता है कि मैंने उनका हेल्प किया है, क्योंकि मैंने बहुत कोर्सेज़ स्टार्ट किए थे AIRFORCE के स्टूडेंट्स के लिए, तो अगर उन लोगों को लगता है कि मैंने उनका हेल्प किया है और मेरी वजह से उनका सिलेक्शन हुआ है, तो वो मुझे मेरे ईमेल पर प्रूफ के तौर पर अपना एडमिट कार्ड या फिर कुछ भी भेज सकते हैं जो प्रूफ के तौर पर कि उनका AIRFORCE Phase 1 में सिलेक्शन हो गया। तो मुझे बहुत सारे ढेर सारे ईमेल्स मिले और उन्हीं में से मैं कुछ ईमेल्स आपको आज दिखाने वाला हूँ और उन लोगों के नाम बताने वाला हूँ। तो पहला ईमेल देख लेते हैं, ये भेजा है मैं सुबोध ने। ये लिखते हैं कि thanks, thank you lot for helping out students throughout the time. I have got 18 marks in English, all because you sir. Thank you a lot again. Now I am looking forward for phase 2। यानी कि फ़ेज़ 2 आप चिंता मत कीजिए, मैं फ़ेज़ 2 की भी तैयारी कराऊंगा। देख लेते हैं इनका, उन्होंने प्रूफ के तौर पर भेजा है, ये भी खुल नहीं रहा, आप देख सकते हो ये सुबोध विश्नोई हैं और ये फ़ेज़ 2 के लिए और शॉर्ट लिस्टेड हैं। आप देख सकते हो एक्स ग्रुप में इन्होंने एक्स वाई ग्रुप का दिया था और इनका एक्स ग्रुप का क्लियर हो चुका है और वाई ग्रुप का नहीं क्लियर हुआ अनफॉर्चुनेटली। तो ये एक्स ग्रुप के लिए फॉरवर्ड करेंगे फ़ेज़ 2 के लिए। तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेट्स इनको सिलेक्शन के लिए। अब देख लेते हैं दूसरा ईमेल। तो ये भेजा है स्मार्ट चैनल निषाद जैनपुर, निषाद हैं ये, इन्होंने भेजा है। देख सकते हो प्रूफ के तौर पर ये भी शॉर्ट लिस्टेड हैं दोनों। इन्होंने एक्स वाई का दिया था और इनका दोनों में हो गया है, एक्स और वाई ग्रुप दोनों में, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर short listed for phase 2, short listed for phase 2, दोनों ग्रुप में इनका सिलेक्शन हो गया। तो बहुत कॉन्ग्रेट्स इनको भी। तो अगला ईमेल देख लेते हैं, ये भेजा है शशांक शुक्ला ने। अ, इन्होंने एडमिट कार्ड वो मार्क्स वगैरह तो नहीं भेजे हैं, बट प्रूफ के तौर पर दो फ़ोटोज़ भेजी हैं। अब ये तो मैं आपको नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि उनमें सा, उनकी सारी डिटेल्स हैं। तो इन्होंने इनका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर लिख रखा, अ, यहाँ पर प्रूफ के तौर पर भेजा है और इनका रजिस्ट्रेशन नंबर ये है और इनका ग्रुप एक्स में सिलेक्शन हो गया। तो इनको भी बहुत कॉन्ग्रेट्स सिलेक्शन के लिए। फिर अगला ईमेल भेजा रोहित यादव ने। Sir my name is Rohit Yadav from Hardoi. तो ये हरदोई से हैं और इनका सिलेक्शन हुआ है दोनों ग्रुप्स में, जैसे कि आप देख सकते हो। और इनके मार्क्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हो ऑब्टेन्ड 43 मार्क्स हैं इनके ग्रुप एक्स में और 37 मार्क्स हैं ग्रुप वाई में। तो बहुत कॉन्ग्रेट्स क्योंकि इनका दोनों ग्रुप में सिलेक्शन हो गया है। फिर अगला ईमेल भेजा अनुज कुमार ने। आ, इन्होंने दिया था ग्रुप एक्स और वाई दोनों का और इनके सॉरी ग्रुप एक्स का ये इन्होंने दिया है और इनके मार्क्स आप देख सकते हो ये हैं। इंग्लिश में इनके मार्क्स हैं 16, फिज़िक्स में 20 और मैथ्स में 22। बहुत ही अच्छा स्कोर किया है इन्होंने और ये भी फेस, शॉर्ट लिस्टेड हैं फ़ेज़ 2 एग्ज़ाम के लिए। तो बहुत कॉन्ग्रेट्स अनुज कुमार को भी।
फिर अगला भेजा है अंकुर त्रिपाठी ने और इन्होंने कुछ लिखा भी है, भैया ये मेरे आ, मेरा फ़ेज़ टू का एडमिट कार्ड है, आपसे बहुत सपोर्ट मिला मुझे, thanks for that, आपसे ऐसे ही सपोर्ट की उम्मीद है अभी भी, प्लीज़ नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बनाएं हम लोगों के लिए, thanks a lot. तो बिल्कुल अंकुर, मैं अभी फ़ेज़ टू के लिए भी जल्दी, मैंने कई वीडियोस बना भी रखी हैं अभी, ग्रुप डिस्कशन और क्या क्या होगा आपका सब, वो उनको भी रेफ़र कीजिए और भी मैं आगे बनाऊंगा। तो इसमें इन्होंने अपना भेजा है सिलेक्शन का, तो इसमें इनकी पर्सनल डिटेल्स हैं तो वो मैं नहीं दिखा सकता। फिर अगला ईमेल देखते हैं। फिर अगला ईमेल भेजा है न्यूटन सिंह ने और उन्होंने लिख रखा सर मेरा एक्स ग्रुप में हुआ है और मेरे नाइन फोर्टी नाइन नंबर है, सर आपने हमारी बहुत मदद हेल्प की है, उसके लिए आपका बहुत बहुत thanks और शुक्रिया। मेरे इंग्लिश में इलेवन मार्क्स इन्होंने लिख रखे हैं, इंग्लिश में इलेवन, मैथ्स में ट्वेंटी वन और फिज़िक्स में सेवनटीन, टोटल इनके फोर्टी नाइन मार्क्स आए हैं, जो कि बहुत अच्छा है, या फिर कहूँगा तो एवरेज स्कोर है, मतलब तो उसमें सिलेक्शन के लिए कुछ ऐसा ज़रूरत नहीं है, लेकिन अच्छा स्कोर है इनका। और जैसे कि आप देख सकते हो उन्होंने फ़ेज़ टू की अपना एडमिट कार्ड का फ़ोटो ये पूरा भेज रखा है, तो उसमें इनकी पर्सनल डिटेल्स भी हैं जो मैं नहीं दिखा सकता, लेकिन आप देख सकते हो ये फ़ेज़ टू का एडमिट कार्ड है इनका। फिर अगला ईमेल भेजा है अनिल कुमार शर्मा ने, आ, मेरे AIRFORCE में नंबर कम आए हैं तो आगे कोई दिक्कत होगी क्या, मैंने नंबर अटैचमेंट में है, आप चेक कर लो करके वीडियो में बताइए। तो जी बिल्कुल, ये आप देख सकते हो इनका, इन्होंने दोनों ग्रुप्स का दिया था, ग्रुप एक्स और वाई का, इनका सिर्फ ग्रुप एक्स में ही हुआ है। और देखिए कोई बात ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर आप अच्छा परफॉर्म करोगे वहाँ पर तो, क्योंकि मेरिट तो देखिए आपका इससे डिसाइड होने वाला है, तो ज़रूर फ़र्क तो पड़ेगा इसके मार्क्स से, लेकिन आ, अब वही है कि आपको ऐसा देखिए, यही मैं कहूँगा उन लोगों स्टूडेंट से जिनके मार्क्स कम आए हैं या फिर जैसे भी आपके मार्क्स हैं, और अगर आप शॉर्ट लिस्टेड हैं तो उसकी चिंता मत कीजिए कि आपके मार्क्स कम हैं और आ, आपका सिलेक्शन ना हो, ऐसा इसकी चिंता मत कीजिए कि क्योंकि आपने अभी भी देखा होगा कि लोगों के एक एक मार्क्स से सिलेक्शन नहीं हुआ है, या फिर एक मार्क्स से आप आपने देखा होगा कि सिलेक्शन हो गया है। तो ये बाद में भी आपके साथ हो सकता है, हो सकता है कि आपके मार्क्स कम है लेकिन आपके जो ओपोनेंट्स हैं उनके मार्क्स और कम हो तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो इसका आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको जो फुल प्रिपरेशन करना है आपका ना फ़ेज़ टू का, फ़ेज़ टू के लिए। तो ये भेजा अनिल कुमार शर्मा और इनके मार्क्स हैं थर्टी नाइन ग्रुप एक्स में, ठीक है, इंडिविजुअल मार्क्स ही लिखे हुए हैं और ये भी शॉर्ट लिस्टेड है फ़ेज़ टू के लिए। फिर भेजा हमको ये वी जाट तेजा जी भक्त ने, और इनका नाम अमित चौधरी है, क्योंकि उन्होंने जैसा कि भेज रखा है उन्होंने ग्रुप एक्स और वाई दोनों का दिया था और इनका भी ग्रुप एक्स में ही हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हो। और इनके मार्क्स हैं फोर्टी सेवन, तो अच्छे मार्क्स हैं। इंग्लिश में थर्टीन है और फिज़िक्स में थर्टीन है और मैथ्स में अच्छा स्कोर किया इन्होंने ट्वेंटी वन। ये भी शॉर्ट लिस्टेड है ग्रुप एक्स के लिए, ग्रुप वाई में इनका नहीं हुआ है। और इन्होंने साथ ही साथ एडमिट कार्ड का फ़ोटो भी भेजा है।
फिर अगला ईमेल भेजा आशीष गुप्ता ने और इन्होंने अपना एडमिट कार्ड का ये अटैचमेंट भेजा है फ़ेज़ टू का। अब जैसे कि देख सकते हो तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेट्स आशीष गुप्ता को भी AIRFORCE का एग्ज़ाम Phase 1 क्लियर करने के लिए, और उम्मीद करता हूँ सभी लोग फ़ेज़ टू भी क्लियर करेंगे। फिर अगला ईमेल भेजा है उमर अब्दुल्ला ने। आ, सर आपकी सारी वीडियोस देखी हमने, तैयारी करने का शॉर्ट और ठोस तरीका मिला, thanks a lot sir, thank you. तो बहुत बहुत thanks आपको भी, आपने भरोसा दिखाया और आपका सिलेक्शन हुआ उसके लिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेट्स। तो इन्होंने जैसे कि आप देख सकते हो ग्रुप एक्स वाई दोनों का दिया था और इनका ग्रुप वाई में हुआ है, ग्रुप एक्स में ये शॉर्ट लिस्टेड नहीं हुए। इनके मार्क्स देख सकते हो आप, इनका थर्टी सिक्स है ग्रुप वाई में, यानी कि जस्ट पास हैं ये, शॉर्ट लिस्टेड हैं फ़ेज़ टू के लिए। तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेट्स इनको भी। फिर अगला ईमेल भेजा है शशांक ठाकुर ने और ये लिखते हैं कि sir your videos help me a lot to qualify this phase one of airman selection exam, I hope I will clear phase two. तो बिल्कुल मैं भी यही उम्मीद में हूँ कि आपका फ़ेज़ टू सभी लोगों का क्लियर हो, जिन जिन लोगों ने मुझे ईमेल्स भेजे अपने Phase 1 क्लियर होने का। तो इनके मार्क्स जैसे कि आप देख सकते हो फोर्टी फाइव मार्क्स हैं ग्रुप एक्स में, जो कि अच्छा स्कोर है। इंग्लिश में इनके फिफ्टीन मार्क्स हैं, फिज़िक्स में फोर्टीन है और मैथ्स में सिक्सटीन। तो फिज़िक्स और मैथ्स में थोड़ा सा कम रह गया, इंग्लिश में इनका स्कोर अच्छा है और इंग्लिश इस बार ईजी भी आई थी। तो ये शॉर्ट लिस्टेड हैं और जैसे कि आप देख सकते हो नाम भी लिख रखा है, लिखा है इनका। तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेट्स इनको भी, शशांक ठाकुर को। फिर अगला भेजा है कैलाश सिंह ने कि सर मेरी एक प्रॉब्लम है, मेरा जो एडमिट कार्ड है उसमें रॉन्ग डाउन हो तो वीक क्या प्रॉब्लम हो सकती। तो देखिए इनका, इन्होंने कुछ अटैचमेंट भी भेज रखा है और इनका ग्रुप एक्स में हो चुका हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हो इसमें फ़ोटो में। और इनके मार्क्स हैं फोर्टी नाइन मार्क्स हैं ग्रुप एक्स में और ये भी शॉर्ट लिस्टेड हैं। तो बहुत बहुत कंग्रेट्स इनको भी Phase 1 क्लियर करने मेल हमें भेजा है अरुण दुबे ने और इन्होंने लिख रखे हैं अपने मार्क्स, साथ ही साथ अपने रजिस्ट्रेशन नंबर, जैसे कि आप देख सकते हो English fourteen, physics fourteen, maths thirteen, रागा ट्वेंटी सेवन और thank you. तो बस ये थे, अब मैंने आपको कुछ ईमेल्स दिखा और बहुत ढेर सारे ईमेल्स आए हैं तो वो मैं आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि वीडियो बहुत हो जाएगी लंबी। बस यही मैं कहना चाहता हूँ कि जिन लोगों का भी सिलेक्शन हुआ है, जिन लोगों ने मुझे भेजा है, ये सब तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेट्स उन लोगों को Phase 1 क्लियर करने के लिए। और फ़ेज़ टू के लिए आपकी तैयारी रुकनी नहीं चाहिए, कॉन्टीन्यूस होनी चाहिए, चाहे जितने भी मार्क्स, क्योंकि बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं कि सर क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, मेरे इतने मार्क्स हैं, आखिरी में मेरे मेरिट में क्या नाम होगा। तो देखिए बिल्कुल इसकी आपको चिंता ही नहीं करनी है, चिंता करने से आपका हो नहीं जाएगा वहाँ पर सिलेक्शन कि आपने चिंता की और आपका सिलेक्शन हो गया फाइनल मेरिट में, बिल्कुल ऐसा नहीं होने वाला। तो क्यों उस चीज़ पर आपको अपना टाइम ज़ाया करना, अपना फ़ेज़ टू के लिए अपना ढंग से प्रिपेयर कीजिए, होना होगा तो होगा, नहीं तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है ना। अब बस अपना फ़ेज़ टू के लिए प्रिपरेशन कीजिए, मैंने कई वीडियोस बनाई हैं उसको रेफ़र कीजिए कि कैसा आपका क्या प्रोसेस होगा फ़ेज़ टू का, उसको ढंग से समझिए, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है फ़ेज़ टू, मैं बता दूँ, ठीक है। यही आपका एक मेन हर्डल था तो जो कि आपने पार कर लिया है, तो अब कोई ज़्यादा टफ नहीं है, बस ग्रुप डिस्कशन में थोड़ा सा आपको ढंग से प्रिपेयर करके जाना है। तो उसके रिलेटेड भी मैंने कई वीडियोस बना रखी बनाई हैं और साथ ही साथ बहुत यूट्यूब पर आपको ऐसी वीडियोस मिल जाएंगी जो आप टॉप चैनल्स हैं उनका वीडियोस देखिए, उनका रेफ़र कीजिए कि कैसे ग्रुप डिस्कशन में अच्छा परफॉर्म किया जाता है। मैंने भी उस पर अपनी राय रखी है कई वीडियोस में, तो उनको भी आप रेफ़र कर सकते हो। मैं लिंक भी दे दूँगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हो। तो बस ये वीडियो उन्हीं लोगों को डेडिकेटेड थी जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ है और जिन लोगों का नहीं हुआ है उन लोगों को मैं यही कहना चाहता हूँ, कोई चिंता वाली बात नहीं है, आपके फॉर्म्स आते रहेंगे और आते रहेंगे। आप उन पर हर चीज़ में अटैम्प्ट कीजिए और आपका सिलेक्शन भी किसी न किसी में होगा। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ AIRFORCE ही पूरी ज़िंदगी है, ठीक है। आप बहुत सारे अटैम्प्ट्स मिलेंगे, उस पर ट्राई कीजिए और ज़रूर आपका सिलेक्शन होगा। धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा और मेक श्योर आप सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि और भी वीडियोस आपको फ़ेज़ टू के लिए या फिर बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं, ठीक है। तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब करके रखें चैनल को और शेयर करें वीडियो को, ताकि सबको पता चल सके कि कैसे लोगों के मार्क्स आए हैं, क्या सक्सेस स्टोरी रही है उनकी। और कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। धन्यवाद।